प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं Mahavir Singh, associate professor, government Lohia college Churu, आप सभी बीकॉम पार्ट थर्ड के स्टूडेंट्स का स्वागत करता हूँ। प्रिय विद्यार्थियों, हमने पिछले व्याख्यान में आईजीएसटी से संबंधित कुछ इम्पोर्टेंट डेफिनेशंस और उसका इंट्रोडक्शन हमने समझा था। आज के इस महत्वपूर्ण व्याख्यान में हम आईजीएसटी से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट जो कैरेक्टरिस्टिक्स इसकी हैं, विशेषताएँ जिनको हम कहते हैं, उनके बारे में अपन आज जानेंगे। ये विशेषताएँ जानने के बाद हम काफ़ी हद तक समझ जाएँगे कि आईजीएसटी का सीजीएसटी एसजीएसटी से किस मायने में डिफरेंस है, किस मायने में उसका अंतर है, उसको हम आसानी से समझ सकेंगे। तो इसकी जो विशेषताएँ हैं, इसके बारे में एक बहुत आसान सी बात हम जानते हैं बहुत अच्छी तरह से कि भाई ये जो है वो राज्य के भीतर जब माल बेचा जाता है या आपूर्ति की जाती है माल और सेवा की, तो ऐसी स्थिति में सीजीएसटी एसजीएसटी दे होता है, आईजीएसटी नहीं होता, और आईजीएसटी जो होता है वो अंतर्राज्यीय आपूर्ति पर लगता है। इसलिए इसके फर्स्ट जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो यही हुई कि यह कर अंतर्राज्यीय आपूर्ति पर लगता है। This tax is levied on interstate supply. ये इसकी सबसे पहली विशेषता हुई। इसका मतलब ये होता है कि जो आपूर्ति करने वाला राज्य होता है या केंद्र शासित प्रदेश होता है वो अलग होता है और उसको आपूर्ति को लेने वाला केंद्र शासित प्रदेश या राज्य अलग होता है। तो ऐसे आपूर्तिकर्ता और आपूर्ति प्रापक जब डिफरेंट स्टेट्स के या डिफरेंट यूनियन टेरिटरीज के हों या एक यूनियन टेरिटरी का और एक स्टेट का हो, तो फिर ऐसी आपूर्ति को हम इंटर स्टेट सप्लाई कहते हैं और उसी पर आईजीएसटी देय होता है। दूसरी इसकी सबसे बड़ी विशेषता ये होती है कि ये जो आईजीएसटी होता है वो केंद्र सरकार लगाती है और उसका जो पैसा है वो पूर्ण रूप से केंद्र सरकार के खाते में एक बार जाता है, बाद में उसका एक तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो ये केंद्रीय सरकार द्वारा लगाया जाता है, उसका प्रशासन भी यही करता है। <laughs> तीसरा इसकी जो विशेषता है वो ये है कि ये डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, यानी गंतव्य आधारित कर है। इस कर का जो लाभ है वो लाभ उपभोक्ता राज्य, जिसको कंज्यूमर स्टेट कहते हैं, उसी स्टेट को इसका लाभ प्राप्त होता है। जैसे मान लीजिए राजस्थान का व्यापारी मध्य प्रदेश के व्यापारी को माल बेचता है तो उस पर जो मध्य प्रदेश सरकार को इसका फ़ायदा मिलता है, न कि राजस्थान गवर्नमेंट का। और इससे पहले जब कभी सीएसटी हुआ करता था, सेंट्रल सेल्स टैक्स, इसमें इससे रिवर्स होता था। उस स्थिति में जो है वो इंटरेस्ट रेट का जो फ़ायदा है वो सप्लायर स्टेट को मिलता था। तो ये एक बड़ा ही इसके अंदर बड़ा चेंज है, वो आया है, जो अपने को ध्यान में रखना है। नेक्स्ट इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो ये है कि जब इंपोर्ट किया जाता है किसी दूसरे कंट्री से माल को या सेवा को, तो ऐसे इंपोर्ट को जो है वो भी अंतर्राज्यीय आपूर्ति माना जाता है। That means import किए गए माल पर इंपोर्ट ड्यूटी तो अलग से लगती है, लेकिन उसके ऊपर आईजीएसटी भी दे होती है। तो इंपोर्ट गुड्स है वो भी एक अंतर्राज्यीय आपूर्ति का रूप हुआ। नेक्स्ट है जो भी समस्त माल और सेवाओं की आपूर्ति पर यह कर लगाया जाता है। This tax is levied on all kinds of uh, uh, goods and services that are taxable. तो ऐसी जो इसके बारे में आपको एक बात खास ध्यान रखनी है कि यानी ये कहना चाहता है कि आईजीएसटी के दायरे में क्या चीज़ आती है। आईजीएसटी के दायरे में सभी प्रकार के माल और सेवाओं की आपूर्ति के जो है वो आती हैं, लेकिन इसके अंदर दो चीज़ें हैं जो इसके आपूर्ति के दायरे में नहीं आती हैं। एक तो क्लियर ही जीएसटी के दायरे से बाहर रखा गया है, जिसको अपन कहते हैं मानवीय उपभोग की शराब। दूसरा है पेट्रोलियम पदार्थ। पेट्रोलियम पदार्थ एक्चुअल में जीएसटी के दायरे से बाहर नहीं है, लेकिन फिलहाल उनके ऊपर टैक्स नहीं लगाया जाता। फिलहाल उनके ऊपर उनको उनको जीएसटी आईजीएसटी के दायरे से बाहर रखा गया है और उनके ऊपर केवल स्टेट गवर्नमेंट, उसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगती है उनके ऊपर जो है वो पेट्रोलियम पदार्थों पर, लेकिन उसके ऊपर आईजीएसटी दे नहीं होता, फिलहाल नहीं है। यद्यपि वो टैक्स के दायरे से बाहर नहीं है, कभी भी बाद में लगाया जा सकता है। इस कर की जो दर होती है वो वास्तव में सीजीएसटी एसजीएसटी के टोटल के बराबर होती है। जैसे कई बार जीएसटी की दर कहा जाता है कि 12 परसेंट जीएसटी की दर है, that means six percent C G S T और सिक्स परसेंट एस होता है। तो आईजीएसटी की दर 12 परसेंट होगी, जिसमें छः छः परसेंट दोनों सम्मिलित होते हैं। नेक्स्ट इसका है कि उपभोक्ता राज्य का हिस्सा केंद्रीय सरकार द्वारा लौटाया जाता है। तो इसके बारे में अपने को क्या ध्यान रखना है कि जो कंज्यूमर स्टेट होता है, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सप्लायर स्टेट राजस्थान है, कंज्यूमर स्टेट मध्य प्रदेश है, तो सप्लायर स्टेट का व्यापारी कंज्यूमर स्टेट के व्यापारी से माल उससे वो कलेक्ट करता है, क्या आईजीएसटी कलेक्ट करता है। कंज जो जो सप्लायर स्टेट का व्यापारी होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को आईजीएसटी जमा कराता है। सेंट्रल गवर्नमेंट अपना हिस्सा काट करके और मध्य प्रदेश गवर्नमेंट को उसका भुगतान करती है, यानी कंज्यूमर स्टेट को। तो ये प्रक्रिया होती है कि सरकार के पास, केंद्र सरकार के पास पैसा जाता है, केंद्र सरकार उसको राज्य सरकार को देती है, सीधे राज्य सरकार के पास नहीं जाता।
इनपुट कर संबंधी प्रावधान भी इसके अंतर्गत दिए गए हैं कि जो भी आउटपुट आईजीएसटी बनता है, उसमें से जो सप्लायर स्टेट का जो व्यापारी होता है, वो जब माल या सेवा सप्लाई करता है तो उसकी जो आउटपुट आईजीएसटी होती है, उसमें से वो इनपुट टैक्स क्रेडिट लेकर के बाकी पैसा ही सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जमा कराता है। इसका मतलब ये हुआ कि वो S G S T C G S T पहले सबसे पहले तो वो आई जी एस टी की लेगा इनपुट टैक्स क्रेडिट, फिर सी जी एस टी की लेगा, और उसके बाद में एस जी एस टी की लेगा। तो और बाकी पैसा जमा जो होता है उसी को केंद्र सरकार के पास जमा कराता है। तो ये इनपुट जो टैक्स क्रेडिट भी इसको अवेलेबल होती है, ये भी इस संबंध में प्रोविज़न दिए गए। ये सारी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स अपन ने देखी जो बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, जो कि C G S T S G S T जो विद इन स्टेट माल या सेवा सप्लाई होता है उससे थोड़ी डिफरेंट होते हैं, जो अपने दिमाग में होनी चाहिए। तो ये सिंपल सिंपल सी कुछ बातें हैं जिनसे अपने को आईजीएसटी एक अलग से दिखता है कि हाँ ये आईजीएसटी काइंड है। अब अपन इसके प्रोसीजर के बारे में देखते हैं कि ये आईजीएसटी की जो कार्य प्रणाली है या इसका प्रोसीजर है वो कैसे होता है। तो इस संबंध में अपने को एक ध्यान रखना है कि आईजीएसटी की प्रक्रिया जो होती है वो एक राज्य से दूसरे राज्य में माल और सेवा की आपूर्ति के साथ तो ये प्रारंभ होती है ये प्रक्रिया, क्योंकि ये जो प्रोसीजर है वो कब शुरू होता है, जब एक स्टेट से माल दूसरे स्टेट में जाता है तब प्रक्रिया शुरू होती है। और ये प्रक्रिया जो है वो सप्लायर स्टेट यानी आपूर्तिकर्ता राज्य के व्यापारी द्वारा अपनी इनपुट कर जमा का लाभ लेते हुए शेष राशि केंद्र सरकार में जमा कराने और केंद्र सरकार द्वारा अपना हिस्सा काटकर बाकी राशि को स्टेट गवर्नमेंट को <laughs> कंज्यूमर स्टेट के <laughs> गवर्नमेंट को जमा कराने के साथ ये प्रक्रिया समाप्त होती है। तो हमें ये पता होना चाहिए कि कोई चीज़ जो है वो कोई ट्रांजैक्शन कहाँ से शुरू हुआ और उसका एंड कहाँ जाके होता है, ये इसके अंतर्गत है। तो इसका फर्स्ट स्टेप क्या हुआ, पहला स्टेप इसका हुआ आपूर्ति करना, माल एवं सेवा की अंतर्राज्यीय आपूर्ति करना, क्योंकि टैक्सेबल इवेंट होती ही है वो सप्लाई है, उसी को हम टैक्सेबल इवेंट कहते हैं। तो सप्लाई करता है जब एक राज्य से दूसरे राज्य के अंदर व्यापारी, तो ऐसी स्थिति में उसको हम पहला स्टेप ये हुआ कि वह सप्लाई करता है, तब जो राशि वो सप्लाई करते टाइम कंज्यूमर स्टेट से लेता है उसके व्यापारी से, उसको वो केंद्र सरकार के खाते में जमा कराता है।
अगर वो उसकी ओर कोई आईटीसी वगैरह नहीं है तो वो सीधा उसमें जमा करा देगा। दूसरा चरण ये है कि वो अगर उसके पास आईटीसी है, अदरवाइज तो वो केंद्र सरकार के खाते में जमा करा देगा, आईटीसी नहीं है तो। लेकिन अगर वो आईटीसी उसके पास में है तो फिर वो पहले उस आईटीसी को काट करके बाकी पैसा जमा कराएगा। जैसे मान लीजिए उदाहरण के रूप में पचास हज़ार रुपये का माल भोपाल के व्यापारी, जयपुर के व्यापारी ने भोपाल के व्यापारी को बेचा, तो <laughs> अगर ये बारह परसेंट का <coughs> सॉरी माल है और उस पर छः हज़ार रुपये का टैक्स बनता है तो छः हज़ार रुपये का आईजीएसटी का टैक्स है वो जयपुर का व्यापारी केंद्र सरकार के खाते में जमा करा देगा, यदि उसके पास कोई आईटीसी नहीं है तो। लेकिन यदि वो आईटीसी उसकी है तो वो आईटीसी पहले काटेगा। सपोज कीजिए कि इस पचास हज़ार रुपये के माल जो ट्रांसफ़र किया गया उससे रिलेटेड मान लीजिए उसकी जो है वो अठारह सौ रुपये की सीजीएसटी और अठारह सौ रुपये की एसजीएसटी है, तो वो क्या करेगा व्यापारी, पहले सीजीएसटी को काटेगा, फिर एसजीएसटी की अठारह सौ काटेगा, छत्तीस सौ रुपये काट कर चौबीस सौ रुपये जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के खाते में जमा करा देगा जयपुर वाला व्यापारी। तो वो अपनी आईटीसी को समायोजित करने के बाद शेष राशि ही सेंट्रल गवर्नमेंट के खाते में जमा कराएगा। ये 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 जो बात है वो तीसरे चरण में लागू हो जाती है। तीसरा चरण ये कहता है कि सॉरी दूसरा चरण, हाँ दूसरे चरण में वो आईटीसी का बेनिफिट लेता है। तो यहाँ आईटीसी का बेनिफिट लिया उसने, पहले चरण में माल सप्लाई किया और यदि कोई आईटीसी नहीं तो केंद्र सरकार के खाते में जमा करा दिया। दूसरे चरण के अंतर्गत उसने आईटीसी गेन की, 1800 सीजीएसटी, 1800 एसजीएसटी। तीसरे चरण में शेष बची राशि यानी चौबीस सौ रुपये को केंद्र सरकार के खाते में जमा कराया। ठीक है, पहला चरण इंटरस्टेट सप्लाई हुआ, दूसरा चरण आईटीसी लिया, तीसरे चरण आईटीसी लेने के बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट के खाते में जमा कराया, और चौथा चरण क्या होता है, जो है वो चौथा चरण केंद्र सरकार द्वारा जो है कर का समायोजन करना, ये चौथा इसका स्टेप होता है। आपको मैं फिर बताता हूँ, पहला स्टेप माल की आपूर्ति करना, माल या सेवा की पहला स्टेप। दूसरा स्टेप जो होता है वो आईटीसी लेना। तीसरा स्टेप आईटीसी लेने के बाद शेष राशि सेंट्रल गवर्नमेंट के खाते में जमा कराना, और चौथी स्टेप जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा टैक्स का एडजस्टमेंट करना। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो टैक्स का एडजस्टमेंट किया जाता है वो आप देखिए किस प्रकार से होता है। जैसे अपने अभी जो है उसका अगर दो लाइन में इसका उत्तर दिया जाए तो इसका उत्तर ये होता है कि जो राशि सेंट्रल गवर्नमेंट को आपूर्ति करने वाला राज्य शुद्ध रूप से भुगतान करता है अपनी आईटीसी लेने के बाद, उस राशि में जो है वो उस राशि के अंदर जो उसने आपूर्ति करने वाले राज्य के व्यापारी ने जितनी एसजीएसटी ली है वो उस राज्य से केंद्र सरकार लेता है और वो राशि जोड़ दी जाती है उस शुद्ध प्राप्त राशि में। अब कुल मिलाकर के जितनी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पैसा बनता है उसमें से जो ट्रांजैक्शन हुआ था उसकी जो 50 परसेंट राशि होती है वो चूँकि कंज्यूमर स्टेट की होती है, इसलिए वो आपूर्ति लेने वाले राज्य को उसका 50 परसेंट भुगतान कर देती है और शेष बची जो राशि होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास रह जाती है। कुल मिलाकर के इसका ये होता है कि जितनी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास राशि शेष बचती है उसमें यदि हम आपूर्ति करने वाले राज्य के व्यापारी द्वारा ली गई S G C G S T की राशि को जोड़ देते हैं तो वो राशि सेंट्रल गवर्नमेंट की कमाई होती है। और उसका सीधा सीधा सा एक ही एस्पेक्ट है कि यदि मान लीजिए छः हज़ार रुपये का आउटपुट टैक्स बनता है तो तीन हज़ार की कमाई लेने वाले की और तीन हज़ार जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की होती है। तो इस तरीके से उसका डिवीजन होता है। जैसे अपन इस एग्जाम्पल के अंतर्गत अगर लें तो इस एग्जाम्पल में हमने क्या देखा था कि जयपुर के व्यापारी ने भोपाल के व्यापारी को पचास हज़ार रुपये का माल बेचा, बारह परसेंट की दर से उसने आईजीएसटी वसूल किया छः हज़ार रुपये। अब छः हज़ार रुपये में से अठारह सौ की सीजीएसटी और अठारह सौ की एसजीएसटी की इनपुट टैक्स लेने के बाद जयपुर व्यापारी ने चौबीस सौ रुपये सेंट्रल गवर्नमेंट को जमा करा दिए। अब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चौबीस सौ रुपये शुद्ध रूप से प्राप्त हुआ। सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी, जो एसजीएसटी की इनपुट टैक्स क्रेडिट जयपुर के व्यापारी ने ली यानी राजस्थान सरकार के व्यापारी ने ली, वह पैसा राजस्थान सरकार से सेंट्रल गवर्नमेंट लेगी। अब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चौबीस सौ प्लस अठारह सौ बराबर बयालीस सौ रुपये हो गए। इस बयालीस सौ रुपये में से तीन हज़ार रुपये, बयालीस सौ रुपये में से तीन हज़ार रुपये, क्योंकि जो ट्रांजैक्शन हुआ था उसमें छः हज़ार की आउटपुट आईजीएसटी बनी थी, उसमें तीन हज़ार रुपये जो है उसका आधा वो जो आपूर्ति लेने वाला राज्य है यानी राजस्थान मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के जो इनकम होगी, इसलिए वो इनकम बयालीस सौ में से मध्य प्रदेश गवर्नमेंट को ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। अब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास बारह सौ रुपये शुद्ध रूप से बच जाएंगे। अगर हम ये कहें कि सेंट्रल गवर्नमेंट की कमाई क्या है, तो बारह सौ रुपये में जो जो जयपुर के व्यापारी ने, राजस्थान गवर्नमेंट के व्यापारी ने, राजस्थान के व्यापारी ने जो आई सी जी एस टी की इनपुट टैक्स क्रेडिट ली थी वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट की कमाई थी, तो इसलिए वो उसने एडजस्ट किया था। तो उसको अगर 1200 में 1800 को जोड़ते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट की कमाई 3000 रुपये ही एक्चुअल में होती है। यद्यपि विशुद्ध रूप से उसको 1200 मिले, लेकिन अगर उसकी अर्निंग देखें तो वो कमाई 3000 ही होती है। और इस तरीके से जो है वो 6000 रुपये का फिफ्टी फिफ्टी तीन तीन हज़ार रुपये उसकी कमाई हो गई। तो ये जो प्रक्रिया है वो आईजीएसटी से संबंधित समायोजन की प्रक्रिया है। तो सिंपल सिंपल आप चार पॉइंट आप ध्यान रखें। पहले लेगा क्या, सबसे पहले सप्लाई होगा, सप्लाई पर जो भी आउटपुट टैक्स होगा वो सप्लायर स्टेट का व्यापारी वसूल कर लेगा। उसके बाद में सेकंड स्टेप आईटीसी लेगा, तीसरा स्टेप आईटीसी घटाने के बाद बाकी 50 सेंट्रल गवर्नमेंट में जमा कराएगा, चौथा है वो सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स का एडजस्टमेंट करेगी। बस ये चार स्टेप आपको ध्यान रखने हैं इसकी प्रोसीजर की आईजीएसटी के बारे में। और ये आज अपन इतना ही इसको, धन्यवाद।